डियर स्टूडेंट, मैं Birbal Prasad sir आज आपके लिए लेकर आया हूँ 12th क्लास बिहार बोर्ड का जो कंप्लीट इंग्लिश का जो crash course चल रहा था, जो आपके new pattern पे बेस्ड है। आज है ग्यारहवां दिन, आज हम लोग एलेवेंथ डे कर रहे हैं। इसके पहले दस दिन की वीडियो हम लोग लगभग आठ ही नौ चैप्टर ग्रामर के ख़त्म कर चुके हैं। तो अगर आप crash course की सारी वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप playlist में जाकर एक एक करके सारी वीडियो को देख सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट वीडियो के playlist में जा सकते हैं यूट्यूब चैनल से, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा इसका playlist. और आज के वीडियो में हम लोग रिमूवल ऑफ टू का जो जितना भी कॉन्सेप्ट है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है उसको हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे और ऐसे देखेंगे जैसे आपको अच्छे से समझ में आएगा, बहुत अच्छे से आप अपने एग्जाम में इस कॉन्सेप्ट को यूज कर पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहले हम ये जानेंगे कि जो हमारा जो आज का चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम ही है रिमूवल ऑफ टू। इसका मतलब होता है कि सेंटेंस में जो आपके क्वेश्चन में जो टू दिया गया है उसको किसी भी तरह से हटा देना। सबसे पहले आप ध्यान से सुनिएगा, एक्चुअली अगर वास्तव में देखें तो रिमूवल ऑफ टू के कोई भी रूल्स नहीं होते हैं, ठीक है। ये जो आपके जो पोर्शन है ना, इसमें सिर्फ इतना होता है कि जो रिमूवल ऑफ टू का जो क्वेश्चन होता है उसको आप किसी भी तरह से उसे इस तरीके से चेंज करना होता है ताकि टू भी हट जाए और उस सेंटेंस के अर्थ में यानी उस सेंटेंस के मीनिंग में कोई चेंजिंग नहीं हो। लेकिन अध्ययन के सुविधा के लिए हम लोगों ने कुछ रूल्स बनाया है, लोगों ने कुछ रूल्स बनाया है। उस रूल्स के जो मतलब जो इम्पोर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है उसको देखेंगे और अपने एग्जाम में अप्लाई करेंगे। तो देखिए, सबसे पहली बात है, यहाँ पे लिखा हुआ है टू एक एडवर्ब है जिसका हिंदी अर्थ भी होता है। आप एक बात याद रखना, यहाँ पे जो टू आएगा ना, टी डबल ओ टू, ये एक प्रकार का एडवर्ब का रूप में आएगा, ठीक है, और इसका हिंदी होगा भी, ठीक है। और इसका एक तरीके से और हिंदी होता है, जैसे आप बोलोगे टू बिग, मतलब आप कह सकते हो कि जितना होना चाहिए ना कमज़ोर, उससे ज़्यादा कमज़ोर, ठीक है, मतलब अत्यधिक के सेंस में भी हम इसका यूज यूज कर सकते हैं। जैसे मैं बोलूँ टू ब्यूटीफुल, मतलब जितना सुंदर होना चाहिए उससे ज़्यादा सुंदर, तो इस तरीके से भी इसके हिंदी होते हैं। आ, देखेंगे हम लोग, देखिए अच्छे से देखेंगे, समझिएगा पहले। अब यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट है जो आपके जो चैप्टर हैं उसे स्टार्ट करने से पहले आपको पता होना चाहिए।
देखिए मैं ये चीज़ें तो अभी बता दी आपको, लेकिन फिर से एक बार पढ़ देते हैं आपके लिए। कहता है इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, यानी रिमूव टू के जो रिमूवल ऑफ टू के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, उसमें हम क्या करते हैं कि टू को इस प्रकार से हटाते हैं या फिर टू को इस प्रकार से हटाया जाता है कि सेंटेंस के अर्थ में कोई चेंज ना हो। कहने का मतलब ये हुआ कि जब भी आप अपने एग्जाम में इस रिमूवल ऑफ टू को बनाओगे तो जो ऑप्शन होंगे ना, उस ऑप्शन में आपको ये देखना है कि टू भी हट जाना चाहिए और दूसरी बात कि उस सेंटेंस का जो मीनिंग हो रहा है, जो क्वेश्चन का, वही अर्थ होना चाहिए आंसर का भी, मतलब एक ही हिंदी होना चाहिए, हिंदी में कोई भी चेंजिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो चूँकि ये crash course है तो हम लोग डायरेक्ट रूल पे आ जाएंगे, ज़्यादा एनालिसिस नहीं देखेंगे। तो पहला रूल नंबर वन है, और एक बात ध्यान से सुनिएगा, जो मैं आपको रूल बताऊंगा वही रूल आपके एग्जाम में सिर्फ दो या तीन ही रूल हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ही रिमूव टू को उतने रूल नहीं रह जाते हैं। तो देखिएगा रूल नंबर वन, आप ध्यान से देखिएगा वीडियो को, तभी आपके सारे कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि यदि आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन बोले तो अगर आपको प्रश्न मिलता है, जो सेंटेंस होता है इस पैटर्न पर हो, कहने का मतलब ये है कि ये जो मैं रूल बता रहा हूँ रूल नंबर वन, वो तभी लागू होगा जब आपका क्वेश्चन का पैटर्न ये पैटर्न हो। अब पैटर्न को ध्यान से देखिएगा, पैटर्न आपका है कि सबसे पहले सब्जेक्ट का प्रयोग होना चाहिए और उसके बाद ऑक्सिलरी वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब बोले तो is, am, are, was, were, ये सब का होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों को टू का प्रयोग होना चाहिए, जो टी डबल ओ टू के रूप में होना चाहिए, और उसके बाद एडजेक्टिव होना चाहिए या फिर एडवर्ब होना चाहिए, और इसके बाद हमें टी ओ टू, ठीक है, यानी सिंगल ओ वाला टू होना चाहिए, और उसके बाद वर्ब की पहली रूप होना चाहिए यानी we one होना चाहिए। अगर इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तब भी आप ये रूल को अप्लाई कर सकते हो। देखिए नीचे हम एग्जाम्पल यहाँ पे देके आपको समझाने की कोशिश किया है हमने कि इस तरीके के, जैसे देखिए यहाँ पे सी है तो ये हमारा सब्जेक्ट है, उसके बाद इज हमारा ऑक्सिलरी वर्ब है, और बाद में हम लोग देखें तो ये टी डबल ओ टू है, ठीक ना। तो ये स्ट्रक्चर में होना चाहिए, और टू के बाद हमारे हमको मिला है एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव के बाद हमें मिला है टी ओ टू, ठीक है। तो इस तरीके से मिलना चाहिए, और लास्ट में हमको मिला है वर्ब, रन मीन्स दौड़ना। तो आपने देखा कि इस तरीके जो क्वेश्चन होते हैं उसे हम कैसे बनाएंगे, उसको आप स्टेप वाइज समझेंगे, मतलब बहुत इजी तरीका से समझेंगे। तो आप क्या कर ले लीजिए, पेन और कॉपी ले आइए, और अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता हो तो कॉपी में आप एक एक कॉन्सेप्ट को ध्यान से देखिए और लिखिए। देखिए सबसे पहले बोला है सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करें। अब आपको क्या करना है कि अगर इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करेंगे। मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे एग्जाम्पल का सहारा ले सकता हूँ। सी के बाद इज है ना, तो आप आंसर में भी सी इज लगाओगे, मतलब सी हमारा सब्जेक्ट है और इज हमारा वर्ब है। तो स्टेप वन आपका क्लियर हो गया। स्टेप वन में यही लिखा हुआ था, सबसे पहले सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करें, ठीक है। यहाँ पे दूसरा जो स्टेप है हमारा कह रहा है कि उसके बाद टू को सो में बदल दीजिए। मतलब आपने क्या किया, सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग किया, उसके बाद आप या, यहाँ पे जो टी डबल ओ टू है इसको आप सो में बदल दीजिए, एस ओ सो, ठीक है। तो स्टेप दो भी क्लियर हुआ और आप ऐसे करिएगा सी इज सो, ठीक है, यहाँ तक हो गया। तीसरा स्टेप में लिखा हुआ है उसके बाद एडजेक्टिव या एडवर्ब को लिख दें। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो एडजेक्टिव का प्रयोग किया गया है उसी को आंसर में लिख दीजिए, तो आपको सेंटेंस यहाँ तक बनेगा सी इज सो बिग, ठीक है। अब चल चलते हैं चौथा स्टेप में। कहता है इसके बाद टू को हटाकर डैट में बदल दें, मतलब यहाँ पे जो टी ओ टू आपको मिला है इसको आप डैट में बदल दीजिए, टी एच ए टी, ठीक है। ला, उसके बाद चलते हैं पांचवा नंबर स्टेप। इसके बाद सब्जेक्ट के अनुसार, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ कह रहा है इसके बाद सब्जेक्ट के अनुसार, मतलब सब्जेक्ट मतलब इसके अनुसार, ठीक है, प्रोनाउन का प्रयोग करें। अब प्रोनाउन हमारा क्या होगा, या तो ही होगा, सी होगा, इट, यू, बी, या फिर कुछ भी हो सकता है प्रोनाउन। तो यहाँ पे समझने वाली बात है, यहाँ पे समझिए, आप ध्यान से समझिए, ठीक है ना। यहाँ पे बोल रहा है कि इसके बाद प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे तो प्रोनाउन ही, सी, यहाँ पे हिंट आपको दिया है, इट, यू, बी का प्रयोग करेंगे। तो आपको क्या करना है मैं बता रहा हूँ। अगर यहाँ पे राम होता क्वेश्चन में, सबसे पहले राम इज लिखा हुआ रहता तो राम क्या है, बॉय है ना, तो उसके लिए आप प्रोनाउन क्या यूज करोगे, ही यूज करोगे। अगर यहाँ पे लिखा रहता राधा, तो राधा के लिए क्या यूज करोगे, सी यूज करोगे। तो बस कहने का मतलब यही है कि सब्जेक्ट के अनुसार यूज करोगे, यानी सब्जेक्ट मेल है तो उसके लिए ही यूज करोगे, सब्जेक्ट फीमेल है तो उसके लिए सी यूज करोगे, ठीक है। और सब्जेक्ट अगर न्यूट्रल जेंडर का कोई प्रोनाउन है तो उसके लिए आप ईट यूज करोगे। ऐसे करके कुछ समझोगे, ठीक है। आगे छठा नंबर का आता है कि अगर आपका सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में हो, कहने का मतलब ये जो सेंटेंस आपका क्वेश्चन दिया गया है अगर ये प्रेजेंट में हो तो आपको क्या करना है, कैन नॉट का प्रयोग करना है। देखिए यहाँ पे तो आप देखिए सी इज लिखा हुआ है तो ये तो प्रेजेंट में ही है ना, तो आप कैन नॉट का प्रयोग करोगे। और आगे में लिखा हुआ है क्या कि अगर पास्ट टेंस में हो, पास्ट टेंस में तो कुड नॉट का प्रयोग करेंगे। अगर यहाँ पे इज के जगह पे बाज होता ना तो अब आंसर में कुड नॉट का प्रयोग करते। चलिए अब मैं क्वेश्चन से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ।
ठीक है। और सातवां स्टेप भी है, सातवां स्टेप ध्यान दीजिएगा, कहता है उसके बाद शेष शब्दों को लिख दें। जब भी आप कैन नॉट या could not का प्रयोग करेंगे तो उसके बाद जो शब्द बच जाएंगे आपके क्वेश्चन में उसी को आपको आंसर में लिख देना है, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं एग्जाम्पल की तरफ। देखिए आपका जो क्वेश्चन है लिखा हुआ सोनम इज, ध्यान दीजिएगा, Sonam is too tired to work. इसका हिंदी में थोड़ा सा बता दूं, इसका हिंदी ये हो रहा है कि सोनम जो है ना थकी हुई है फिर भी काम करने को तैयार है। आप इसे हिंदी इस तरीके से भी बोल सकते हो कि सोनम इतनी थकी हुई है कि वह काम नहीं कर सकती, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए यहाँ पे आपको देखिएगा सोनम इज सो टायर्ड, ठीक है। यहाँ पे आपको सोनम को सोनम लिख देना है, उसके बाद इज यहाँ पे सब वर्ब था तो यहाँ पे मैंने वर्ब लगा, लगा दिया इज, ठीक है। और यहाँ पे टू को हमने किस में बदल दिया, सो में, ठीक है। तो हो गया सोनम इज सो टायर्ड, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या किया, ये डैट जो है डैट टू को हमने डैट में बदल दिया क्योंकि आपको क्वेश्चन में कहा गया था। तो Sonam is so tired that. अब सोनम के लिए हम यहाँ पे प्रोनाउन लगाएंगे तो सोनम के लिए हमारा प्रोनाउन हो जाएगा सी, ठीक है, क्योंकि सोनम गर्ल है तो उसके लिए हम प्रोनाउन करेंगे यूज सी करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ही मत कर देना। उसके बाद सोनम, देखो ये जो सेंटेंस है हमारा प्रेजेंट में है, इज लगाया हुआ है ना, तो प्रेजेंट में, तो यहाँ पे हम कैन नॉट का प्रयोग कर देंगे। और उसके बाद हमें एक वर्ड बच गया वर्क, तो हम आंसर में लगा देंगे he can, she can not work. Clear. Next question, next question हमारा है सोनू। देखिए क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है Sonu was too weak to play, मतलब सोनू इतना कमज़ोर है फिर भी खेलने को तैयार है, मतलब सोनू इतना कमज़ोर है कि वह खेल नहीं सकता। तो देखिए मैंने क्या किया है, क्वेश्चन आपका था कि सबसे पहले जो स्टेप था आपका रूल का, उसमें लिखा हुआ था कि सबसे पहले सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करेंगे, तो मैंने आंसर में सोनू और बाज का प्रयोग कर दिया। उसके बाद लिखा हुआ था कि टी डबल ओ टू को आप किस में बदलोगे, सो में बदलोगे, तो मैंने सो में भी बदल दिया। उसके बाद लिखा हुआ था कि एडजेक्टिव को लिख देना, तो मैंने एडजेक्टिव वीक को भी लिख दिया। उसके बाद टू को मैंने डैट में बदल दिया, ठीक है। अब ये सोनू, देखिए सोनू क्या है, बॉय है, तो बॉय के लिए आप क्या यूज करोगे, ही यूज करोगे प्रोनाउन, तो मैंने ही कर दिया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो क्वेश्चन था आपका ये बाज लगा हुआ था, तो जब बाज लगा हुआ है तो इसका मतलब वो पास्ट टेंस में है, तो पास्ट टेंस में आप क्या करोगे, could not लगा दोगे, क्योंकि कैन का पास्ट क्या होता है, कुड, और could not, और यहाँ पे एक वर्ड बच गया था प्ले, तो आपका हो गया यहाँ पे could not play. Complete sentence हो गया Sonu was so weak that he could not play, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा हमारा जो नेक्स्ट है ये नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ the news is too good to be true, ठीक है। अब इसको कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो द न्यूज हमारा सब्जेक्ट है और इज वर्ब है, तो मैंने यहाँ तक लिख लिया, ठीक है। और ये टू को बदलना था सो में, तो मैंने यहाँ पे सो में बदल दिया, और एडजेक्टिव यहाँ पे गुड था तो गुड को भी हमने लिख लिया रूल के अनुसार, ठीक है। और उसके बाद ये कहा था कि टू को आप डैट में बदलिएगा, तो मैंने डैट में भी बदल दिया, ठीक है। अब क्या था, ये न्यूज के अकॉर्डिंग हमें प्रोनाउन यूज करना था, तो न्यूज क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स है, न्यूटर जेंडर है ना, नॉन लिविंग थिंग्स। तो जैसे ही नॉन लिविंग थिंग्स है तो उसके लिए प्रोनाउन क्या लगेगा, ईट लगेगा, तो मैंने ईट को भी लगा दिया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपका जो क्वेश्चन है ये प्रेजेंट टेंस में है। हमको कैसे पता चला, क्योंकि यहाँ पे इज लगाया हुआ है तो हमें समझ में आ गया कि ये प्रेजेंट टेंस में है। तो मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, कैन नॉट, और इसके बाद टू के बाद जो बचा था बी ट्रू, तो आंसर में भी मैंने लिख दिया बी ट्रू। आपका जो कंप्लीट सेंटेंस बना, the news is so good that it can not be true, मतलब जो समाचार है इतना सच है कि यह इतना सच है कि यह मतलब इतना अच्छा है कि यह सच नहीं हो सकता, ऐसा हो रहा है इसका हिंदी। नेक्स्ट में चलते हैं, हमारा जो यहाँ पे नोट है बहुत इम्पॉर्टेंट है। पता है क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि आप लोग अगर ये क्वेश्चन को देखोगे ना, तो अगर आप नोट को नहीं ध्यान दिए तो आपको ये नहीं बनेगा, सिंपल सी बात, क्योंकि आप इसे गलत कर दोगे। तो ध्यान से देखना नोट को। कहता है अगर किसी सेंटेंस के, ध्यान से सुनिए, ठीक है, कहता है अगर किसी सेंटेंस के सब्जेक्ट कोई कार्य करने में असमर्थ हो, ये प-, मैंने अपने से नोट्स बनाया, ठीक है, इस तरीके के बुक में नहीं मिलेंगे आपको। तो कहता है कि अगर सेंटेंस के कोई भी सब्जेक्ट हो जो कोई भी काम करने में असमर्थ हो, अब कोई भी कौन सा काम, तो मैं बता देता हूँ, वही काम जो कि दिया गया है उस सेंटेंस में, ठीक है। तो डैट के बाद जो प्रोनाउन होगा इस प्रकार करेंगे उसको, प्रोनाउन का प्रयोग ध्यान से सुनिए। जैसे देखिए अब आंसर यहाँ पे आप एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करिए। क्वेश्चन आपका है Mount Everest is too high to climb. आपने क्या देखा, बोल रहा है कि माउंट एवरेस्ट इतना ऊंचा है और इस पर कोई नहीं चढ़ सकता, माउंट एवरेस्ट इतना ऊंचा है कि इस पर कोई नहीं चढ़ सकता, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, मैंने बोला सब्जेक्ट, आपको क्या बोला गया था रूल में, सब्जेक्ट और ऑक्सिलरी वर्ब का प्रयोग करें, तो मैंने कर दिया माउंट एवरेस्ट इज। उसके बाद ये टू को हमें बदलना था सो में, तो मैंने सो में बदल दिया और हाई एडजेक्टिव है उसको भी लिख दिया सो के बगल में। तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन हुआ, आंसर जो आपका हुआ Mount Everest is so high.
और ये टू को बदलना था डैट में, तो मैंने डैट में बदल दिया। अब आप कहोगे सर माउंट एवरेस्ट के लिए प्रोनाउन तो ईट होगा ना, तो आप ईट लगाओ। तो आप एक बात बताओ, जब ईट लगाओगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। कहोगे इट कैन नॉट क्लाइंब, मतलब क्या माउंट एवरेस्ट खुद चढ़ेगा अपने आप पे, इतना ऊंचा जो नहीं ना। तो इसी वजह से यहाँ पे माउंट एवरेस्ट है जो प्रोनाउन उसके लिए नहीं हो सकता। तो अब यहाँ पे आपको सोचना है कि कौन-कौन इसको कर सकता है, इस काम को, चढ़ने वाला माउंट एवरेस्ट पे। तो कोई नहीं, बहुत ऊंचा है तो कोई नहीं करेगा। तो आप यहाँ पे तीन कंडीशन यूज करोगे, ठीक है। या फिर वन, वन कैन नॉट लिख दोगे आप, या फिर आप लिखोगे नो वन कैन, या फिर आप लिखोगे बी कैन नॉट, ठीक है। और या फिर पास्ट में रहेगा तो आप सिंपल सा वन कुड नॉट कर दोगे, क्योंकि कैन का पास्ट क्या होता है, कुड होता है। और या फिर आप लिखोगे नो वन कुड, या फिर लिख दोगे बी कुड नॉट. अब यहाँ पे एक बात ध्यान से सुनना, पता है नो वन के साथ हम कैन क्यों लगा रहे हैं, कैन नॉट क्यों नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि नो वन खुद है जो निगेटिव वर्ड है, तो नो वन एक खुद निगेटिव है, नो वन, नो वन के बाद आप कैन सिर्फ लगाओगे, कैन नॉट नहीं लगाओगे। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए नो वन के बाद कुड ही लगा सकते आप, कुड नॉट नहीं लगा सकते, क्योंकि नो वन खुद है जो निगेटिव है, तो फिर से दोबारा से निगेटिव आप नहीं कर सकते। तो चलिए वापस से क्वेश्चन पे आ जाते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है Mount Everest is so high that, ठीक है। अब आपकी मर्जी, आप ऐसे बना सकते हो one can not climb it, ठीक है। यहाँ पे इट इस सेंटेंस को अर्थ को स्पष्ट करने के लिए लगाया गया, ठीक है ना। मतलब one can not climb it मतलब कोई इस पे नहीं चढ़ सकता, ठीक है। आप इसे इस प्रकार से भी बोल सकते हो no one can climb it, ठीक है ना। No one can climb it मतलब कोई नहीं इस पे चढ़ सकता है। तो नो वन के बाद याद रखना कैन नॉट नहीं लगाना, सिर्फ कैन लगेगा, क्योंकि नो वन में निगेटिव पहले से है, ठीक है। और इसे तीसरा तरीका से आप लिख सकते हो we can not climb it, ठीक है। बी मतलब हम लोग, हम लोग इस पर नहीं चढ़ सकते। यानी आप यहाँ पे बॉक्स में देख रहे होगे मैंने यहाँ पे लिख रखा है, तीन तरीका से आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। अगर नहीं समझ में आएगा तो वीडियो को दोबारा से देख लेना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट रूल, एक, एक और एग्जाम्पल है उसको देख लो, उसके बाद हम लोग अगले रूल की ओर बढ़ेंगे। लिखा हुआ क्वेश्चन आपका है the sun is too hot to go out, मतलब धूप इतनी ज़्यादा गर्म है कि हम लोग बाहर नहीं जा सकते, यही ना होगा इसका मतलब। हाँ, तो देखो कैसे बनाएंगे।
यहाँ तक तो द सन सब्जेक्ट था, इज था तो इज को भी लिख दिया, टू को सो में बदल दिया और बगल में एडजेक्टिव का प्रयोग हॉट कर दिया, और ये छोटा वाला टी ओ टू था इसको हमने डाइट में प्रयोग कर दिया। अब यहाँ पे it can not go out करोगे तो गलत हो जाएगा। मैं जानबूझकर ऐसा इसलिए किया हूँ, बगल में मैंने गलत का निशान लगा रखा है कि it can not go out नहीं होगा। देखो यहाँ पे मैं लिख रखा हूँ ना, it can not go out नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये जो सन है, यहाँ पे सन का मतलब सूरज नहीं है, पता है ना, धूप है, ठीक। तो यहाँ पे क्या रहा है, इट कैसे लगाओगे, धूप अपने आप चलेगा क्या, बाहर जाएगा? नहीं ना। तो यहाँ पे हम लोग बाहर नहीं जा सकते, तो क्या करेंगे, we can not go out, या फिर आप इसे भी लिख सकते हो no one can go out. चलिए नेक्स्ट में चलते हैं रूल नंबर दो, ठीक है। कहता है यदि आपका क्वेश्चन इस पैटर्न पर हो, अगर आपका क्वेश्चन इस पैटर्न पे लिखा गया हो, जैसे आपका पैटर्न होगा subject plus auxiliary verb plus to plus adjective या एडवर्ब, तब आप क्या करोगे। अब यहाँ पे एक बात समझने वाली बात है, ध्यान से सुनना। इसमें क्या है इस क्वेश्चन में कि एक ही टू है, टी डबल ओ टू एक ही ना है, और उसके बाद क्या है, एडजेक्टिव या एडवर्ब है, और दूसरा वाला जो टू था दोबारा से आता था वो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब स्टेप को देखते हैं कि क्या करना है ऐसे क्वेश्चन में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करना है, ठीक है, जैसे उसमें था। उसके बाद टू को हटा देना है, ये जो टी डबल ओ टू दिखेगा इसको हटा देना है, और एडजेक्टिव या एडवर्ब को कंपेरेटिव फॉर्म में बदल देना। ये कंपेरेटिव फॉर्म क्या है, कंपेरेटिव डिग्री है, ठीक है। तो आपने सीखा होगा टॉल का क्या होता है, टॉलर, ब्यूटीफुल का क्या होता है, मोर ब्यूटीफुल। हाँ, तो ऐसा ही वाला बोल रहा है ये कि एडजेक्टिव को या फिर एडवर्ब को भी होता है ना, आपको पता है ना एडवर्ब का भी कंपेरेटिव फॉर्म होता है, तो उसको कंपेरेटिव डिग्री में बदल देना है। क्लियर। नेक्स्ट, अब कहता है कि इसके बाद then का प्रयोग करें, तो आपको तो ये तो डिग्री में भी पता है कि जैसे ही आप कंपेरेटिव में बदलोगे तो then लगाना पड़ेगा, तो then लगा देना। और अंत में क्या करना है, अंत में इट इज प्रॉपर लिख देना है। इट इज प्रॉपर कब लिखोगे, जब प्रेजेंट में रहेगा आपका क्वेश्चन, और पास्ट में रहेगा तो आप लिखोगे इट वाज प्रॉपर का प्रयोग कर देना है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल में देखिए, कहता है the tea is too hot, ठीक है ना, मतलब चाय उचित से ज़्यादा गर्म है। तो आप क्या करोगे, वही काम करोगे, द टी इज हॉटर, और हॉटर मैंने क्या किया, देखो अच्छा समझ लो, द टी सब्जेक्ट है और इज वर्ब है तो मैं लिख लिया। और यहाँ पे हॉटर हमारा एडजेक्टिव था, इसको हमने बदल दिया कंपैरेटिव एडजेक्टिव में, तो हॉट का कंपैरेटिव एडजेक्टिव क्या हो गया, हॉटर। उसके बाद देन लगा दिए, उसके बाद हमें चाहिए इट इज़ प्रॉपर। क्यों इट इज़ प्रॉपर चाहिए, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट, ये प्रेजेंट टेंस में ना है, इज लगाया हुआ है, तो इसीलिए हम यहाँ पे कर दिए it is proper. Next question आपका है द ड्रिंक वाज कोल्ड। ड्रिंक मतलब यहाँ पे है कोई पेय पदार्थ, जैसे आप पीते हो ना कोको कोला, स्प्राइट, तो ये सब हमारा ड्रिंक है। ऐसे शराब भी होता है, ठीक है ना। तो द ड्रिंक वाज कोल्ड, तो कह रहा है कि जो ड्रिंक हमने पी, पिया था वो क्या था, कैसा था, ठंडा था। तो मैंने क्या किया, सब्जेक्ट और उसके बाद जो वर्ब था वो हमने लिख दिया, द ड्रिंक वाज हो गया, ठीक है। और ये कोल्ड हमारा क्या था, एडजेक्टिव, तो इसको हमने बदल दिया कंपैरेटिव एडजेक्टिव में, तो हो गया द ड्रिंक वाज कोल्डर, ठीक है। और उसके बाद हम डैन का प्रयोग कर दिए, क्योंकि कंपैरेटिव के बाद डैन का प्रयोग, और ये उसके बाद हम लोग इट वाज प्रॉपर लगा देंगे। क्यों, इसीलिए इट वाज प्रॉपर लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे जो आपका को जो क्वेश्चन था ये वाज था, यानी पास्ट में था, तो आप आंसर भी पास्ट में ही करोगे ना, इट वाज प्रॉपर, ठीक है। नेक्स्ट रूल, रूल नंबर तीसरा कहता है यदि आपका क्वेश्चन, कहता है यदि आपका क्वेश्चन सब्जेक्ट वर्ब, यहाँ पे देखना कह रहा है सब्जेक्ट वर्ब और plus T O to plus adjective plus for plus noun के रूप में हो। यहाँ पे पता है ध्यान देने वाली बात क्या है, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि एडजेक्टिव के बाद सेम तो वही स्ट्रक्चर है शुरू वाला ही, लेकिन एडजेक्टिव के बाद फॉर और प्लस नाउन रहेगा आपके क्वेश्चन में। नाउन किसको बोलते हैं आपको पता है ना, ठीक है। कोई व्यक्ति के नाम या वस्तु के नाम, ये सब आपको पता है, या फिर किसी चीज़ के व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं, ठीक है। भाव के नाम होगा। तो यहाँ पे वही बोल रहा है, वही जो नाउन आपने पढ़ा था, तो फॉर के बाद हमें नाउन होना चाहिए, ठीक है, तब ये रूल काम करेंगे। चलिए रूल को देखते हैं। सबसे पहले बोल रहा है कि सब्जेक्ट और वर्ब का प्रयोग करेंगे, तो ये तो सब में ये रूल था, तो याद हो जाएगा आपको। उसके बाद बोल रहा है टू को हटाकर सो में बदल दें, तो ये भी सब में था, तो बदल देना, ठीक है। तीसरा स्टेप कहता है उसके बाद एडजेक्टिव में बदल दें, ठीक है।
अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो एडजेक्टिव रहेगा उसी को लिख देना है। एडजेक्टिव में बदलने का मतलब कि एडजेक्टिव को बदलना नहीं है, जो एडजेक्टिव आपके क्वेश्चन में दिए गए हैं उसी एडजेक्टिव को आंसर में लिख देना है, ठीक है। उसके बाद डैट का प्रयोग करें। जब एडजेक्टिव का प्रयोग आपने कर लिया तो उसके बाद आपको डैट का प्रयोग करना है, ठीक है। नेक्स्ट, सब्जेक्ट के अनुसार प्रोनाउन। मैंने बार बार बता रखा है कि जब भी आप प्रोनाउन का प्रयोग करोगे सब्जेक्ट के अनुसार ही करोगे। He, she, it, we, you, they, मतलब जैसा अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो सिंगुलर प्रोनाउन होगा, जैसे ही, सी, इट होगा, और प्लुरल है तो बी भी हो सकता है, दे भी हो सकता है। और अगर कोई बॉय है तो उसके लिए ही होगा, आपको तो इतना पता है, तो उसके अनुसार प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कैन नॉट या कुड नॉट का प्रयोग करेंगे। कैन नॉट का प्रयोग तभी आप करोगे जब सेंटेंस प्रेजेंट में हो, और कुड नॉट का प्रयोग तब करोगे जब सेंटेंस पास्ट में हो, ठीक है। यहाँ तक हो गया। और अगर ज़रूरत पड़ेगा तो बी ई बी का प्रयोग करोगे। और लास्ट में क्या करोगे कि उस नाउन को ए या एन लगाकर नाउन का प्रयोग कर दोगे, ठीक है। ये था आपका रूल, नोट कर लो। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल। यहाँ पे दो एग्जाम्पल आप देख रहे होंगे। लिखा हुआ है सी इज, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लिखा she is too proud for my friend, मतलब वह मेरे दोस्त बनने लायक नहीं है, मतलब वह इतनी घमंडी है कि वह मेरे दोस्त नहीं बन सकती, ठीक है। यहाँ पे बात ये बोला जा रहा है। तो देखिए मैंने क्या कर दिया, मैंने सी इज लगा दिया क्योंकि सब्जेक्ट और वर्ब को लगा दिया, और ये टू को हमें बदलना था सो में, तो मैंने सो में भी बदल दिया। और उसके बाद ये एडजेक्टिव था तो एडजेक्टिव को ठीक ठीक लिख देना था, तो मैंने भी आंसर में लिख दिया। और यहाँ पे डैट लगाना था तो मैंने डैट लगा दिया। अब देखिए प्रोनाउन यहाँ पे बोला था तो खुद प्रोनाउन है, ये है पहले से ही ना सब्जेक्ट के रूप में, तो मैंने सी को लगा दिया। और ये प्रेजेंट में आपका था, इज से पता चल रहा है, तो मैंने कैन नॉट भी लगा दिया। उसके बाद कैन नॉट के बाद बी लगाना था, बी ई बी, तो हो गया can not be my friend. Clear. Next question, next example कह रहा है यहाँ पे Sonu is too slow for a runner, मतलब सोनू इतना स्लो है, बहुत धीरे चलता है और वह रनर नहीं हो सकता, ठीक है, मतलब नहीं बन सकता या फिर नहीं हो सकता, ऐसा होगा इसका हिंदी। तो देखिए क्या करेंगे इसमें, सोनू इज लगा देंगे क्योंकि सब्जेक्ट और वर्ब, और टू को बदल देंगे सो में, तो हो गया सोनू इज सो स्लो, और ये फॉर को हम लोग बदलेंगे डैट में, तो हो जाएगा Sonu is so slow that ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे सोनू के लिए प्रोनाउन यूज करेंगे, तो सोनू के लिए क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे सेंटेंस है प्रेजेंट में, तो कर देंगे कैन नॉट, कैन नॉट के बाद बी लगा के यहाँ पे जो बच रहा था उसके बाद ए रनर कर देंगे, यानी हो गया that he can not be a runner. Clear. अब यहाँ पर ध्यान से सुनना, आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, यही तीन टाइप से पूछे जाएंगे, मैं यहाँ पे लिख रखा हूँ। तो ये तीनों रूल पढ़ के जाना है, इससे ज़्यादा नहीं आ सकता, ठीक है। पहला रूल क्या था, ये रूल नंबर वन है, ठीक है। जो रूल नंबर वन में बताया ये था रूल नंबर वन, ठीक है। और दूसरा क्या है, दूसरा रूल नंबर वन का जो नोट था, नोट में जो मैंने रूल बताया वो पूछे, पूछ सकता है, या फिर तीसरा हमारा रूल नंबर जो आपको किस में बताया, टू में बताया, वो वाला है। यानी रूल नंबर दो तक पूरा अच्छा से समझ लो, इसके बाद नहीं पूछ सकते। तो आज तक इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, और अगर आप नए पर्सन हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना। Thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।